हेलो बच्चों, let's see the question. The question says the common bottle cork is obtained और is the product of. तो सबसे पहले तो हम देखते हैं ये कॉमन जो bottle cork है ये मिलती कौन से प्लांट्स में है। Let me tell you कि ये डाइकॉट्स में मिलती है। डाइकॉट्स में जो स्टेम है वो दो तरीके से डेवलपमेंट करती है, दो रीजन्स में। कौन कौन से रीजन्स हैं वो? एक इस रीजन में जिसे आप इंट्रास्टेलर रीजन बोलते हो, और एक इस रीजन में जिसे हम एक्स्ट्रास्टेलर रीजन बोलते हैं। एक्स्ट्रास्टेलर रीजन में क्या होता है? एक्स्ट्रास्टेलर रीजन के अंदर आउटर मोस्ट सेल जो कॉर्टेक्स के होते हैं, आउटर सेल्स ऑफ कॉर्टेक्स क्या करते हैं? मेरिस्टेमेटिक लेयर बना लेते हैं। और ये जो मेरिस्टेमेटिक लेयर है ये डी डिफरेंशिएशन शो करती है। क्या शो करती है? डी डिफरेंशिएशन शो करती है। और उसमें क्या बना देती है ये? Cork cambium. Cork cambium form हो जाता है। कॉर्क कैम्बियम का एक दूसरा नाम है, उसे आप क्या बोलते हो? phellogen. phellogen फर्दर दो पार्ट्स में डेवलप होता है। एक पार्ट तो आप बोलते हो जिसे कॉर्क, जिसका अपना दूसरा नाम फेलम है, और एक बनाता है वो सेकेंडरी कॉर्टेक्स जिसका अपना दूसरा नाम फेलोडर्म है। तो हमें बताना था कि कॉर्क मतलब फेलम कहाँ से प्रोडक्ट, मतलब किस चीज का प्रोडक्ट है या कहाँ से डेवलप होती है। कॉर्क कैम्बियम से, जिसका दूसरा नाम phellogen है। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन बी होगा, phellogen. Hope you all understood it well. Thank you. All the best.